Hello dear friend, here I am Vijay Raj. Today we will talk about one of the important topic, differentiation in Hindi अवकलन। हमने पिछली वीडियो में आपको केस नंबर शायद नौ तक बताया था जो कि समाकलन के बारे में था, लेकिन कमेंट में कुछ कमेंट आए हैं, उन बच्चों ने बोला है कि हमने समाकलन स्टार्ट रख, कर रखा है, लेकिन बच्चों ने कहा कि समाकलन में सर आप कहीं कहीं अवकलन का यूज करते हैं, तो ये अवकलन कैसे सॉल्व होगा आप एक वीडियो अलग से बना दो। तो उस वीडियो को बनाने के लिए हम आपके लिए तैयार हो चुके हैं, वीडियो लेके आ चुके हैं। चलो देखते हैं अवकलन कैसे कैसे प्रकार के सवालों को मतलब कि समाकलन में जोड़ देता है। Let's see, चलो देखते हैं। तो सबसे पहले वही बात कि अवकलन को हम लोग किसे दिखाते हैं, कोई भी सवाल का जैसे अवकलन निकालना है तो उसके साथ में क्या होना चाहिए, डी बाई डी एक्स होना चाहिए। वेरी गुड। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि अवकलन में कुछ फार्मूला मतलब कि सूत्र होते हैं, उन सूत्र को मतलब कि फार्मूला को हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं, उसके बाद थोड़ा बहुत हम लोग अवकलन के बारे में बात कर लेंगे। चलो ये हमारे पास क्या होगा, सिंबल हो गया, मतलब कि जैसे हमने कहा कि x का क्या निकालो, अवकलन निकालो। अगर x का अवकलन निकालना है तो इसके साथ में d by D x होना चाहिए, हमने d by D x निकाल दिया, मतलब काम पूरा हो गया। अब ध्यान देखो इधर, जैसे कुछ फार्मूले लिख लेते हैं, जैसे हमने कहा कि x की power n d by D x का फार्मूला क्या होगा, दूसरा फार्मूला है d by D x log x का फार्मूला क्या होगा। कुछ फार्मूले जो हमें समाकलन में मिलेंगे केवल हम वही फार्मूलों के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हमने कहा कि d by D x sine x क्या होगा, हमने कहा d by D x cos x क्या होगा। अगर हम लोग बात करें कि अवकलन कितना समाकलन में पढ़ना है तो बस ये चार फार्मूले आपको अगर समझ में आ गए तो बस यही चार फार्मूले के इर्द गिर्द पूरा हमारा समाकलन खत्म हो जाएगा, अवकलन हमें नहीं समझना पड़ेगा। तो इन चार फार्मूलों को हम लोग समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे फार्मूला नंबर वहाँ पे वन दिया गया है, यहाँ पे लिखा है d by D x x की पावर एन। ध्यान दो, सबसे पहले समझो कि x की पावर एन क्या है। देखो ध्यान से, हमारे पास जो नीचे x है ना, ये हमेशा क्या रहेगा, फिक्स रहेगा, याद रखना आप लोग, ये कभी नहीं बदलेगा। और ऊपर ये जो n है ना, n के स्थान पे कोई नंबर होगा, मतलब कि कोई ना कोई यहाँ पे क्या होगी, संख्या होगी। नंबर तो कोई भी हो सकती है, कोई भी प्लस वाला मान हो सकता है, कोई भी माइनस वाला मान हो सकता है, कोई भी रूट वाला मान हो सकता है, कोई भी भिन्न वाला मान हो सकता है, मतलब कि नंबर तो कुछ भी हो सकती है। तो इस प्रकार के सवाल यहाँ पे बनेंगे, तो उसको हम लोग डी बाई डी एक्स से हल करेंगे। चलो देखते हैं कि फॉर्मूला क्या कहता है। Let's see. तो d by D x x की पावर एन का फॉर्मूला होता है। सबसे पहले यहाँ पे जो लिखा उसको उतार लो, हमने उतार लिया। इस एन में ये जो एन लिखा ना उसको आगे लगा दो, हमने लगा दिया, और इस एन में वन घटा दो, बस फॉर्मूला बन गया। तो d by D x x की पावर एन का फॉर्मूला क्या होता है, एन एक्स की power n minus one, n x की पावर एन माइनस वन। अगला फॉर्मूला है d by D x log x, ध्यान देना d by D x log x, इसका फॉर्मूला होता है one upon x. D by D x sine x का फॉर्मूला होता है हमारे पास cos x.
D by d x cos x का फार्मूला होता है हमारे पास साइन एक्स, कितना होता है साइन एक्स। अगर इतने फार्मूले आप केवल चार फार्मूले समझ लो तो उसके बाद गारंटी बता रहे हैं आपको समाकलन में कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसको लिखो, उसके बाद हम लोग दो तीन सवाल करते हैं, उसके बाद अपने आप टॉपिक क्या होगा क्लियर हो जाएगा। चलो देखते चलो देखते हैं। जैसे हमने कहा कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर टी है, क्या है बराबर टी है। हमने कहा इसको क्या करो, x के सापेक्ष में क्या करो, इसका अवकलन निकालो। तो अवकलन निकालने के लिए x के सापेक्ष बोल दे तो क्या करना पड़ेगा, इधर भी d by D x लगाना पड़ेगा और इधर भी क्या लगाना पड़ेगा, d by D x लगाना पड़ेगा। हल्का डालो, यहाँ पे d by D x, यहाँ पे पहले एक्स स्क्वायर प्लस वन है, सबके साथ में अलग अलग d by D x लगा लो। तो x square d by d x लगा लिया plus d by d x हमने यहाँ पे वन लगा लिया, बराबर डी टी अपान कितना आ गया, डी एक्स आ गया। अब एक बात आप लोग नोट कर लो, क्या नोट कर लो, यहाँ पे लिखे रहे नोट पॉइंट में कि जितने भी हमारे पास नंबर होते हैं वे
ठीक आ रहा तो रहा यार।
जितने भी हमारे पास नंबर होते हैं मतलब कि संख्याएँ होती हैं, वे संख्याएं नहीं नहीं आ रहे, वे संख्याएँ हमारे लिए नियतांक का काम करती हैं।
ठीक है आ रहा है।
अच्छा जैसे हमने कहा कि जैसे यहाँ पे है दो माइनस दो रूट दो वन अपान दो, ये हमारे लिए क्या है, कांस्टेंट एक नियतांक है। और नियतांक का अवकलन मतलब कि डी बाई डी एक्स, कोई भी यहाँ पे संख्या लिखो, क्या लिखो, कोई भी संख्या, ये संख्या का मान हमेशा क्या होगा, जीरो होगा।
बस इससे ज़्यादा नहीं।
क्या होगा, जीरो होगा। कोई भी संख्या यहाँ पे जीरो, यहाँ पे एक हो सकता है, माइनस एक हो सकता है, अंडर रूट दो हो सकता है, यहाँ पे एक बट्टे दो हो सकता है। कोई भी यहाँ पे अगर संख्या लिखी है उसका डी बाई डी एक्स निकालना तो मान कितना होगा, जीरो होगा। हंड्रेड हंड्रेड परसेंट क्या होगा, जीरो होगा। तो लगाते हैं तो यहाँ पे लिखा है एक्स की पावर दो, यहाँ मतलब कि ये दो क्या है, एन का मान, यही हमारे पास क्या है, एक्स है, एक्स है, मतलब कि इसमें एक्स की पावर एन का फॉर्मूला लगे। फॉर्मूला क्या कहता है, जो लिखा उसको उतार लो, हमने इस पावर दो को उतार लिया और कह रहा कि आगे क्या करो, वन कर दो और इस जो दो लिखा उसको आगे लिख दो, हमने लिख दिया, तो ये हमारे पास फॉर्मूला हो गया। अच्छा यहाँ पे d by d x one है, वन हमारे लिए क्या है, नियतांक एक कांस्टेंट है, इसका मान कितना हो जाएगा, जीरो, हमने प्लस जीरो कर लिया। आगे लिखा था हमारे पास d t upon d x, हमने d t upon d x लिख लिया, ठीक। दो माह से गया कितना बचा, एक बचा है, एक कभी लिखा नहीं जाता, कितना आ गया, टू एक्स आ गया। इस डी एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, डी एक्स बराबर कितना आ गया हमारे पास, डी टी आ गया, कितना आ गया, डी टी आ गया। डी एक्स का मान निकालना चाहो तो निकाल लो, तो हमारे पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा डी, इसको निकाल लो मान, तो डी एक्स बराबर हमारे पास इधर डी टी था और बटे में कितना आ गया हमारे पास, टू एक्स आ गया। तो बस समाकलन हम लोग क्या करेंगे, इसी तरह हमारे पास कुछ आ, अच्छा ये कस, ये कहाँ से आता है समाकलन में, ये समाकलन में प्रतिस्थापन से आता है। प्रतिस्थापन, जब समाकलन आपको पढ़ाएंगे तो उसमें प्रतिस्थापन लगाएंगे, तो प्रतिस्थापन में ऐसे करते हैं और इसका अवकलन ऐसे निकालने के बाद वहां पे dx का मान रखना रहता है, तो dx हमने निकाल लिया, dx का मान रख दो, उसका आंसर निकल आता है। इतना सिंपल, इतना सिंपल है ये चीज़, ठीक है ना। एक बार मिटाते एक सवाल और लेते हैं, ओके नोट करना चाहो नोट कर लो, नोट कर लिया होगा, बस ठीक है। अच्छा आगे हम लोग क्या करते हैं, इधर देख लेते हैं, इधर बढ़िया आ रहा शायद कैमरा। देखो ध्यान से, हमने कहा कि हमारे पास दिया गया है, जैसे लिखा है साइन एक्स बराबर टी, जैसे मान लो हमारे पास कोई सवाल है यहाँ पे, उसमें हमने मान, मानना पड़ता है साइन एक्स बराबर टी अवकलन के लिए, ठीक है ना। तो इसका हम लोग अवकलन कैसे निकालेंगे, सबसे पहले अवकलन के लिए डी बाई डी एक्स इधर लगा दो, साइन एक्स में लगा दिया, और इधर भी क्या लगा दो, डी बाई डी एक्स लगा दो, टी में हमने लगा दिया, ठीक। अब इस साइन एक्स का एक्स के सापेक्ष में अवकलन निकालो कितना होता है, फार्मूला लिखा है d by d sine x कितना होता है कास एक्स, तो हमारे पास ये आ गया कास एक्स बराबर ये कितना हो जाएगा d t upon d x. इस डी एक्स को इधर लेके चले जाओ तो हमारे पास कितना हो जाएगा डी एक्स, और यहाँ पे कितना था हमारे पास कास एक्स बराबर कितना था हमारे पास डी टी था। यहाँ पे डी एक्स का मान निकालना है तो डी एक्स बराबर कितना हो जाएगा हमारे पास डी टी अपान का कास एक्स हो जाएगा। बस ये हमारे पास क्या हो गया, अवकलन हो गया। इतना सिंपल है, समझ आ रहा है। तो इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, अलग अलग जब हम लोग समाकलन सवाल लगाएंगे तो उसमें अवकलन आएगा, इस प्रकार से हल कर लेंगे। एक सवाल और देख लेते हैं, इसको अगर आप लोग नोट, नोट करना चाहते हैं नोट कर सकते हैं। ओके, नोट कर ही लिया होगा। ओके, इस सवाल और देख लो। हमने कहा कि वन अपान एक्स बराबर टी माना सब लोग, जैसे मान लो हमारे पास यहाँ पे कोई समाकलन का सवाल लिखा था, समाकलन के सवाल को लगाने के लिए हमने वन अपान एक्स बराबर टी मान लिया। तो मानी गई चीज़ का क्या निकालते हैं हम लोग, क्या निकालते हैं, अवकलन निकालते हैं। तो अवकलन के लिए डी बाई डी एक्स इधर लगा दो, वन अपान एक्स बराबर डी बाई डी एक्स इधर टी लगा दो। वन अपान एक्स का हमारे पास फार्मूला है कभी कोई फार्मूला नहीं, तो इस एक्स के ऊपर एक मान लिया जाए, एक मान लो इसको ऊपर ले जाओ तो डी बाई डी एक्स यहाँ पे प्लस का वन है, ऊपर जाए कितना हो जाएगा माइनस का वन हो जाएगा, तो हो गया एक्स की पावर माइनस वन, यहाँ पे हो गया डी टी मल्टीप्लाई करो डी टी अपॉन कितना हो गया डी एक्स हो गया। ये हमारे पास एक्स, ये हमारे पास क्या है एन है। फार्मूला क्या होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो माइनस वन एक्स की पावर एन माइनस वन, ठीक है ना, ये फार्मूला लिखा है एन माइनस वन, तो एन माइनस का वन है ना, तो ये हमारे पास क्या हो गया, ये फुला हमने अच्छा कुछ बच्चे होते हैं जो समझ नहीं पाते हैं कि ये कहाँ से आ गया, डी बाई डी एक्स कहाँ चला गया। सुनो भाई, x की पावर n जैसे तुम फार्मूला लगाओगे ना तो फार्मूला लगा देने पर d by D x कभी दोबारा नहीं लिखा जाता, वो फार्मूले में ही आ गया। तो ये फार्मूले में आ गया, इधर क्या लिखा था हमारे पास डी टी अपान का डी एक्स, इसको हल कर लो तो माइनस का वन, यहाँ पे माइनस माइनस हो जाएगा टू, तो माइनस का टू हो गया, बराबर हमारे पास कितना आ गया d t upon d x आ गया। यहाँ पे माइनस टू इसको नीचे लाओगे तो प्लस का हो जाएगा, कई बार बता चुके हैं, तो माइनस को वन एक्स पावर दो आ गया, यहाँ पे इस डी एक्स को उधर ट्रांसफर कर दो, डी एक्स हो गया बराबर कितना आ गया डी टी आ गया। हमें डी एक्स का मान चाहिए, इसको उधर ट्रांसफर कर दो तो डी एक्स इक्वल टू हमारे पास कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर का डी टी आ गया। आया नहीं आया आप लोग बताते चलो, ये माइनस उधर भेजो कितना हो जाएगा हमारे पास माइनस, ये ये मान निकल है।
अब समाकलन में जो भी सवाल होगा वहां पे dx का मान लिख के निकाल लेंगे। हमारा मकसद यह है कि आज इस वीडियो को देखने के बाद जब कभी आप समाकलन के सवाल को लगाओ तो जब उसमें कभी भी अवकलन आ जाए तो अवकलन की धज्जियां मिटा दो इस कॉन्सेप्ट के थ्रू। I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी। और चीज़ को मिटाते हैं, एक लास्ट सवाल लेते हैं, उसके बाद वीडियो को करते हैं हम लोग यहाँ पे खत्म। जैसे हमने कहा रूट एक्स बराबर हमारे पास टी है, हमने क्या क्या इसका अवकलन निकालो, क्या करेंगे डी बाई डी एक्स इधर लगाएंगे रूट एक्स में, इधर क्या करेंगे डी बाई डी एक्स लगाएंगे इधर टी में। अच्छा, इस रूट का मान कितना होता है एक बटे दो होता है, कई वीडियो में बता चुके हैं। यहाँ पे कितना लिख दिया डी बाई डी एक्स बराबर D by D x T लिख दिया। ये एक्स है ये एन है, फार्मूला क्या होता है एन एक्स की पावर एन माइनस वन, तो एन एक्स की पावर एन माइनस वन ये कितना था हमारे पास बराबर डी टी अपान का डी एक्स। यहाँ पे दो एक कम दो हो गया तो एक बटे दो, दो एक कम दो, यहाँ पे माइनस को दो प्लस का वन कितना बचेगा माइनस का वन बचेगा, तो माइनस का वन अपान टू, ये कितना आ गया हमारे पास डी एक्स डी टी अपान कितना आ गया हमारे पास डी एक्स आ गया, ठीक ना। ये वन अपान टू चल रहा था। अच्छा बहुत बढ़िया, स्पीड को बढ़ाओ। देखो इधर ये माइनस को वन अपान टू ऊपर नीचे लाओ तो प्लस बन जाएगा, तो वन अपान टू ये ऊपर नीचे आ जाएगा हमारे पास बन जाएगा एस की पावर एक बटे दो बराबर कितना हो जाएगा हमारे पास डी टी अपान का डी एक्स हो जाएगा। शॉर्टकट लगा लो, शायद वीडियो में नहीं आ रहा होगा, यहाँ लगा लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा है x की पावर एक बटे दो, जब रूट एक्स का मान x की पावर एक बटे दो हो सकता है तो क्यों नहीं x की पावर एक बटे दो का मान रूट एक्स हो सकता है। तो यहाँ लिख लो रूट एक्स, तो वन अपान टू यहाँ के हमारे पास root x one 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 हो गया, बराबर क्या था हमारे पास डी टी अपान कितना था डी एक्स था। डी एक्स को इधर मल्टीप्लाई को इधर मल्टीप्लाई को डी एक्स मान निकल आएगा, तो डी एक्स से कम डी एक्स, डी एक्स बराबर यहाँ पे दो रूट एक्स, ये इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पे, आप लोग समझ सकते हैं ये हमारे पास क्या क्या आंसर आ गया। बस अब यही कि हम लोग जो डीएक्स का मान निकालेंगे, अब समाकलन का जो भी सवाल होगा उसमें रख के इसका आंसर निकाल लेंगे। तो ये हमने बता दिया आपको, मतलब कि सुपरफिशियली लेवल हमने बता दिया कि बेसिकली अवकलन होता क्या है। जब कभी कोई भी समाकलन का सवाल आता है तो जब उस समाकलन के सवाल को हम प्रतिस्थापन से, अ, स-, लगाना शुरू करते हैं तो उसमें सबसे पहले हमें अवकलन का मुकाबला करना पड़ता है। तो अवकलन का मुकाबला करने के लिए इतनी मतलब कि जानकारी, इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए सफिशिएंट है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के बीच में इस वीडियो को मतलब कि पूरी हवा की तरह फैला दो, जिससे कि हम और वीडियो आपके लिए बनाते रहें और हमारे जो whole masti परिवार है आगे बढ़ता रहे। Thank you for supporting me. Okay, wish you all the very best.